नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे sharad yadav के बारे में। जी हाँ, sharad yadav अब हमारे बीच नहीं रहे। उन्होंने 12 जनवरी को इस दुनिया को अलविदा कह दिया। उनकी बेटी सुहासिनी ने इस बारे में ट्वीट कर जानकारी दी। sharad yadav भारतीय राजनीति के कद्दावर नेता माने जाते थे। वो जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके थे। देश के बड़े-बड़े समाजवादी नेताओं की जब जब बात होगी तब तब sharad yadav का नाम सबसे पहले लिया जाता रहेगा। उनकी सोच और राजनीतिक समझ का लोहा पूरा देश मानता था। जब वह बोलते थे तब पूरा देश उन्हें सुनता था। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के बंदाई गांव में एक किसान परिवार के यहाँ sharad yadav का जन्म हुआ था। भारत की आज़ादी के चंद दिनों पहले यानी कि 1 जुलाई 1947 को उनका जन्म हुआ था। किसान परिवार में जन्म लेने वाले sharad yadav पढ़ने लिखने में काफी तेज थे। sharad yadav का जन्म हालांकि मध्य प्रदेश में हुआ था, लेकिन बिहार की राजनीति में भी उनका काफी दबदबा रहा। छात्र राजनीति से राजनीतिक जीवन में कदम रखने वाले sharad yadav का कद राष्ट्रीय राजनीति में भी छाया रहा। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे उनके जीवन की एक घटना ने उनका जीवन राजनीति की तरफ मोड़ दिया। दरअसल sharad yadav का राजनीति में आना भी एक नाटकीय घटना जैसा ही था। वक्त था 1974 का और देश में तब इंदिरा गांधी की सरकार थी। इंदिरा गांधी की सरकार के खिलाफ देश में गुस्सा था। देश में जेपी आंदोलन धीरे-धीरे फैलना शुरू हो गया था। हिंदी भाषी राज्यों में यह काफी तेजी से बढ़ने लगा था। इसी बीच मध्य प्रदेश के जबलपुर से कांग्रेस के सांसद का देहांत हो गया। अब यहां से उपचुनाव की बारी थी। जेपी यानी कि जयप्रकाश नारायण ने उपचुनाव में कांग्रेस के मुकाबले एक युवा छात्र को संयुक्त विपक्ष के कैंडिडेट के तौर पर मैदान में उतारने का फैसला किया और वह छात्र कौन थे? sharad yadav. जी हां दोस्तों, वह युवा छात्र थे sharad yadav. उस वक्त sharad yadav की उम्र करीब 27 साल रही होगी। 27 साल के sharad yadav ने कांग्रेस के उम्मीदवार को हराकर इतिहास रच दिया और फिर इसके बाद sharad yadav भारतीय राजनीति में लगातार आगे बढ़ते चले गए। sharad yadav ने जबलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग में गोल्ड मेडल हासिल किया था। वो पढ़ने में जितने तेज थे, राजनीति में भी उतने ही सक्रिय रहे। sharad yadav जब जनता दल में थे तब लालू यादव को बिहार का मुख्यमंत्री बनाने में बड़ी भूमिका निभाई। लालू यादव sharad yadav को अपने पाले में करने के बाद ही अपनी ही पार्टी को बहुमत दिखाने में अपनी तरफ से कामयाब रहे। यानी कि लालू यादव sharad yadav को अपने पाले में करने के बाद अपनी ही पार्टी में बहुमत को अपनी तरफ मोड़ने में कामयाब हो गए। और फिर आगे चलकर sharad yadav और लालू यादव के बीच दोस्ती राजनीतिक विरोध में बदलती चली गई और sharad yadav और लालू यादव एक दूसरे के खिलाफ हो गए। तो ऐसा था शरद बाबू का जीवन।